Hello everyone, आज हम बनाने जा रहे हैं देसी विंटर सात्विक थाली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फर्स्ट हम बनाने जा रहे हैं mix veg, जिसमें हम ले रहे हैं gajar, गोभी, mater, aloo. तो मीडियम फ्लेम पर रख रहे हैं हम एक आयरन की कढ़ाई, उसमें डाल दी है दो चम्मच तेल। तेल को गर्म कर लेना है, डालना है तेज पत्ता, दो काली मिर्च, एक हरी मिर्च और एक सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक पिंच हींग। और उसके बाद जब मसाले अच्छे से हमारे गोल्डन ब्राउन हो जाएं तो हम डाल रहे हैं mater. mater को अच्छे से मसालों में मिलाते हुए भूनना है। उसके बाद डाल रहे हैं बारीक कटी हुई pattagobhi. pattagobhi को भी हमें इसी तरह से मिक्स करना है और मिलाना है। उसके बाद हम डाल रहे हैं बारीक कटी हुई gajar और गाजरों को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर हम डाल रहे हैं phoolgobhi. तो इसी तरह से सभी सब्जियों को हमने अच्छे से मिला लिया है मसालों में। उसके बाद लास्ट में हम डाल रहे हैं बारीक कटे हुए aloo. आलूओं को भी सब्जी में अच्छे से मिलाते हुए हमें भूनना है। उसके बाद हम डाल रहे हैं आधा चम्मच haldi powder, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। सभी मसालों को हमें सब्जी में मिलाते हुए चलाना है, भूनना है लो फ्लेम पर। उसके बाद हमें ढक के रख देना है। लो फ्लेम पर पकानी है सब्जी। प्लेट से ढक कर रख रहे हैं सब्जी को। और जब हमने प्लेट निकाली तो सब्जी हमारी बनकर तैयार। तो आप देख सकते हैं सब्जी बन गई है। अब हम डाल रहे हैं garam masala. garam masala को हमें सब्जी में अच्छे से मिलाना है। फ्लेम को बंद कर देना है और ढक के रख देना है दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद हम देखते हैं हमारी सब्जी इस तरह से बनकर तैयार। और हम नेक्स्ट जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो है आंवले की सब्जी। मीडियम फ्लेम पर रखा है पैन, उसमें डाल दिए एक गिलास पानी और नमक। और इस तरह से चलनी में हमने आंवले रखकर उनको हमें स्टीम करना है, प्लेट से ढक देना है। तो आप देख सकते हैं आंवले हमारे अच्छे से स्टीम हो गए हैं। तो अब हम आंवलों की सब्जी के लिए बनाने जा रहे हैं masala. तो sabut dhaniya, souph, आधा चम्मच jira, methi और काला जीरे को हमने आयरन के तवे पर अच्छे से भून लिया है। अब हम मीडियम फ्लेम पर रख रहे हैं आयरन की कढ़ाई। दो चम्मच तेल डाल के हम डाल रहे हैं बारीक कटा हुआ अदरक, एक हरी मिर्च, आधा चम्मच jira और एक पिंच हींग। और हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे आधा चम्मच haldi powder, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और ये हमारे पास स्टीम हुए आंवले हैं जिनकी हमने गुठली निकाल ली थी। मसालों में डाल करके हमें अच्छे से भूनना है आंवलों को। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ छोटे कप से एक कप पानी, स्वाद के अनुसार नमक। और मैं डाल रही हूँ इसमें एक गुड़ की छोटी सी टुकड़ा। और मीडियम फ्लेम पर हमें पकाना है दो से तीन मिनट के लिए और प्लेट से ढक के रख देना है। और जो हमने masala भुना है उसको हमें कूट लेना है।
और जब हमारे आंवले की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाए तो लास्ट में हमें ये मसाला डाल के मिलाना है। तो इस तरह से आंवले की सब्ज़ी बनकर तैयार। और हमारे आंवले की सब्ज़ी बनकर तैयार तो अब हम बनाने जा रहे हैं खिचड़ी। तो एक पैन में, यानी कि एक भगोने में मैं ले रही हूँ एक गिलास चावल और आधा गिलास ले रही हूँ छिलका उड़द दाल, यानी कि काली दाल। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इस खिचड़ी को दो तीन बार पानी में अच्छे से धुल लेंगे और पाँच मिनट के लिए भिगो कर रखेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर रख रही हूँ मैं एक कुकर और कुकर में डाल रहे हैं हम दो गिलास पानी और स्वाद के अनुसार नमक। पानी जब अच्छे से गर्म हो जाए तो तब हमें ये भीगी हुई खिचड़ी को पानी में डालना है। पानी अच्छे से निथाल लेना है और उसके बाद हमें कुकर का ढक्कन बंद कर देना है और देना है हमें इस कुकर में एक बिसिल। एक बिसिल में हमारी खिचड़ी बनकर तैयार। अब हम रख रहे हैं एक गिलास पानी, क्योंकि हल्के गुनगुने पानी में हम बनाने जा रहे हैं आटा। तो मैं आटे में डाल रही हूँ हल्का सा नमक। तो हल्के गुनगुने पानी से मैं आटे का एक सॉफ्ट सा डो बना लूँगी, क्योंकि अब हम बनाने जा रहे हैं रोटी। तो इस तरह से मैंने सॉफ्ट सा डो बना कर तैयार कर लिया है। इसको, इस डो को मैं रेस्ट दे रही हूँ दस मिनट के लिए और दस मिनट के बाद फिर से मैं आटे को बनाऊँगी और फिर आटे की मैं छोटे छोटे टुकड़े तोड़कर इस तरह से लोई बना लूँगी और फिर मैं एक इस तरह से रोटी बेल लूँगी और रोटी को मैं सेक रही हूँ आयरन तवे पर, मीडियम फ्लेम पर। तो रोटी को अदलते बदलते हुए मैं अब गैस पर सेक लूँगी इस तरह से। तो हमारी रोटी भी इस तरह से फूल कर और सिक गई है। इसी तरह से मैं दूसरी रोटी भी सेक लूँगी। और हमारी रोटी भी बनकर तैयार हो गई। रोटियों पे मैं देसी घी डाल करके इस तरह से रोटी को अच्छे से घी लगाकर तैयार कर लूँगी और रख दूँगी हॉट केस में। और हमारी सभी रेसिपी बनकर तैयार तो मैं लगाने जा रही हूँ एक थाली। तो जिसमें मैंने फ़र्स्ट में रखी है mix veg और सेकंड में मैं रख रही हूँ दही और थर्ड में, थर्ड कटोरी में रखा है मैंने आंवले की सब्ज़ी और ये मैंने रखी है थाली में खिचड़ी और गुड़, साथ में आम का अचार और दो रोटी घी लगी। तो इस तरह से हमारी ये देसी विंटर सात्विक थाली बनकर तैयार। अगर आपको मेरी ये थाली पसंद है या मेरी थाली को आप लाइक करते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज़ सपोर्ट करना ना भूलें। और बहुत ही सिंपल आसान तरीके से ये थाली बनकर तैयार हुई है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को और मुझे सपोर्ट कीजिए। मिलते हुए एक न्यू रेसिपी के साथ। रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।